हेलो साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel Narendra kumar lectures के इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे कक्षा 10 विज्ञान। जैसा कि आप लोगों को पता है कि सेशन आपका स्टार्ट हो गया है 2023 और 2024 का, यानी 2023-24 का सेशन स्टार्ट हो गया है। गणित का जो सिलेबस इंफॉर्मेशन था बता दिया गया है, चैप्टर भी बता पढ़ाया गया है, पहला चैप्टर का पहला एक्सरसाइज पढ़ा दिया गया है। आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं कक्षा 10 विज्ञान। जैसे उसमें आपको बताया गया कि सिलेबस इंफॉर्मेशन दिया गया, कैसे कैसे क्या क्या पढ़ना है, ऐसे आज यहाँ भी बताया जाएगा चैप्टर वाइज विज्ञान में कि आपको क्या पढ़ना है। 15-16 चैप्टर है तो उन सब में आपको पढ़ना क्या है, क्या क्या किससे किससे आपका पाला पड़ने वाला है, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में बताई जाएंगी। ठीक है, तो आइए बताते हैं कि सबसे पहला जो इकाई है वो इकाई है रासायनिक पदार्थ प्रकृति एवं व्यवहार। इसमें से 20 अंक आने वाला है, यानी यहाँ से 20 नंबर का पूछा जाएगा। पहली इकाई से आपका 20 नंबर होगा। ठीक है, ये चैप्टर जो है आपका चैप्टर स्टार्ट हो रहा है। चैप्टर आपका जो है पहला चैप्टर है रासायनिक अभिक्रियाएं। पहले चैप्टर में आपको रासायनिक अभिक्रिया पढ़ना है और ये इसका नाम है। इसमें रासायनिक समीकरण क्या होता है ये जानेंगे। संतुलित रासायनिक समीकरण कै-, ये क्या होता है, संतुलित रासायनिक समीकरण का तात्पर्य क्या है ये जानेंगे। संतुलित रासायनिक समीकरण अब अभिक्रियाओं के प्रकार जानेंगे। अभिक्रिया में भी कई तरह के होते हैं, जैसे संयोजन अभिक्रिया पढ़ना है, अपघटन मतलब वियोजन अभिक्रिया पढ़ना है, विस्थापन पढ़ना है, द्विविस्थापन पढ़ना है, अवक्षेपण पढ़ना है, उदासीनीकरण पढ़ना है। ठीक है, उदासीनीकरण पढ़ना है, फिर उसके बाद उपचयन अपचयन ये दोनों पढ़ना है एक साथ, और एक साथ को ही कहते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया। तो रेडॉक्स अभिक्रिया बहुत बार पूछा गया है और इसको भी हमें क्या करना है, पढ़ना है। तो ये रहा पहले चैप्टर का, यानी जो आपको पहले चैप्टर में पढ़ाया जाएगा इतनी सारी चीज़ें पढ़ाई जाएंगी, टॉपिक वाइज दिया गया है। ठीक, तो आगे अगला दूसरा चैप्टर हमारा आ जाता है अम्ल क्षार तथा लवण। ठीक है, ये चैप्टर का नाम है और इसमें टॉपिक क्या-क्या पढ़ना है वो आपको बताया जा, जाएगा आगे। यच धनायन तथा ओ एच ऋणायनों के आधार पर अम्ल पढ़ना है। आप खट्टा ये सब आप जानते ही हैं, लेकिन यच धनायन ओ एच ऋणायन के आधार पर अम्ल क्या होता है, क्षार क्या होता है, लवण क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। इसके सामान्य गुण धर्म भी बताए जाएंगे, उदाहरण तथा उपयोग भी बताए जाएंगे। एक पीएच पैमाना होता है उसको भी बताया जाएगा, और दैनिक जीवन में पीएच का महत्व क्या है वो भी बताया जाएगा। सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या होता है इसके बारे में इस चैप्टर में पढ़ना है।
विरंजक चूर्ण क्या होता है, इसके बारे में पढ़ना है। बेकिंग सोडा क्या होता है, इसके बारे में जानेंगे। धावन सोडा क्या होता है, ये भी पढ़ेंगे। प्लास्टर ऑफ पेरिस के निर्माण की विधि तथा उपयोग, ये सारी चीज़ें यहाँ पढ़नी है, ठीक है। तो जो टॉपिक बताया जा रहा है, अगर आप पहले सुन लेते हैं तो जैसे ही मैं उसका नाम लूँगा आप समझ जाएंगे कि हाँ हमें इसी के बारे में यही चीज़ पढ़ना है, तो आप तुरंत रीड कर ले जाएंगे, इसलिए आपको यहाँ पहले से बताया जा रहा है। ये दूसरा चैप्टर खत्म हुआ। तीसरे चैप्टर में हमें क्या पढ़ना है, चैप्टर का नाम है धातु एवं अधातु, ठीक है। इसमें हमें क्या पढ़ना है, धातु तथा अधातुओं के गुणधर्म पढ़ना है, सक्रियता श्रेणी पढ़नी है, आयनिक यौगिकों का निर्माण तथा गुणधर्म पढ़ना है, धातु कर्म की आधारभूत विधियां पढ़नी है, संचारण संक्षारण तथा उसका निवारण ये पढ़ना है। यानी ये बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है, लेकिन जब हम पढ़ेंगे तो बड़ा हो जाएगा, क्योंकि उसी में एक में कई कई आ जाते हैं। जैसे धातु अधातु के गुणधर्म बड़ा हो जाएगा, भौतिक गुणधर्म और रासायनिक दोनों पढ़ेंगे तब बड़ा हो जाएगा, तो इसलिए इतना छोटा दिख रहा है लेकिन ये छोटा है नहीं, ठीक है। तो ये आपका रहा तीसरा चैप्टर। तीसरा चैप्टर में इससे आपका पाला पड़ने वाला है। चौथा चैप्टर सबसे बड़ा चैप्टर मैं मानता हूँ, ये आपका चौथा चैप्टर है। कार्बनिक यौगिक चैप्टर का नाम है एवं उसके प्रकार। तो कार्बनिक यौगिकों में सहसंयोजी आबंध पढ़ना है सबसे पहली बात। दूसरी बात, कार्बन की सर्वतोमुखी प्रकृति पढ़नी है। फिर सजातीय श्रेणी पढ़ना है। कार्यात्मक समूह वाले कार्बनिक यौगिकों, अब इसमें कौन कौन आएगा, हैलोजन आ जाएगा, ठीक है ना, हैलोजन आ जाएगा, एल्कोहल आ जाएगा, कीटोन आ जाएगा, एल्डिहाइड आ जाएगा, एल्केन आ जाएगा, एल्काइन आ जाएगा। ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। नाम पद्धति भी पढ़ना है कि नामकरण कैसे करते हैं, ठीक है, नामकरण संस्कार क्या होता है इसमें बताया जाएगा। तत् उसका यौगिकों का संतृप्त और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में अंतर बताया जाएगा। कार्बनिक यौगिकों के रासायनिक गुणधर्म बताए जाएंगे। इसमें दहन होगा, ऑक्सीकरण होगा, संकलन होगा, प्रतिस्थापन अपक्रिया, ये सारी चीज़ें होंगी। एथेनॉल तथा एथेनॉइक अम्ल केवल गुणधर्म तथा उपयोग पढ़ना है। साबुन और अपमार्जक भी इसी में हमें पढ़ना है, ठीक है ना। तो ये भी बड़ा चैप्टर है, टॉपिक कम आप देख पा रहे हैं, इसमें एक दो दो तीन तीन ठी है, तो इसको भी पढ़ेंगे। अगला हमारा आ जाता है अगला हमारा आ जाता है पांचवा चैप्टर है, जो कि नाम है इसका तत्वों का आवर्त वर्गीकरण, ये पढ़ना है आपको। इसमें क्या पढ़ना है, वर्गीकरण की आवश्यकता, यानी जो तत्व हैं उनको वर्गीकरण करके क्यों रखा गया है। जैसे मान लो किराना दुकान वाला है, वो अपने सामान को अलग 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 उसमें रैक में क्यों रखता है, क्यों रखता है, समय बचाने के लिए, आसानी से दे सके ग्राहक को, कस्टमर को, भीड़ न लगे, ढूंढे ना वो ज़्यादा। तो इसीलिए हम लोग आसानी से पढ़ने के लिए, याद करने के लिए इसका वर्गीकरण करते हैं। तत्वों का वर्गीकरण के प्रारंभिक प्रयास, प्रारंभिक प्रयास में जो था वो पढ़ाना पढ़ना है हमें। डॉबेराइनर का त्रिक नियम पढ़ना है, न्यूलैंड्स का अष्टक सिद्धांत पढ़ना है, मेंडलीफ की आवर्त सारणी पढ़नी है। ये सारी चीज़ें हमें पढ़नी है, तीन चीज़ें, ठीक। आधुनिक आवर्त सारणी पढ़ना है, गुणों में उन्नयन पढ़ना है, संयोजकता पढ़ना है, परमाणु क्रमांक पढ़ना है, धात्विक तथा आधात्विक गुणधर्म पढ़ना है, ठीक है। तो आप लोग नए क्लास में आ गए हैं, कक्षा दस में पहुंच चुके हैं। आप लोगों को बहुत बहुत बधाई हो, हार्दिक शुभकामनाएं। आप अच्छे से पढ़ें और बढ़िया अच्छा नंबर लेके आएँ, ठीक है। यही हमारी आप विनती है ईश्वर से कि आप लोग अच्छे से पढ़ें और हंड्रेड में हंड्रेड लाएं, लाएंगे नहीं लाना होगा, चाहे जैसे, चाहे आप दिन रात सब एक कर दीजिए, हमसे मतलब नहीं है, लेकिन आपका सौ में सौ आना चाहिए किसी भी हाल में, ठीक है। कैसे भी करके लाना है। आप मुझसे जितनी भी सेवा ले सकते हैं मैं दे सकता हूँ, आप जो भी कहेंगे, ठीक है, पढ़ाई के सापेक्ष, पढ़ाई को लेकर वो सब मैं करने के लिए तैयार हूँ। बस आप पढ़िए और नंबर लाइए सौ में सौ, किसी भी हाल में निन्यानवे नंबर नहीं चाहिए, हमें चाहिए तो सौ, ठीक है। आइए दूसरा देखते हैं। दूसरा जो इकाई है वो जो जगत है, इसमें से भी बीस अंक का पूछा जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहला जो चैप्टर हमारा है जैव परिक्रम है, बड़ा चैप्टर है, इसमें छोटा दिखा वो अलग की बात है लिखा है, लेकिन ये बड़ा है। सजीव पढ़ना है, पौधों तथा जंतुओं में पोषण कैसे होता है ये बड़ा है, इसको भी पढ़ना है कि पौधे अपना पोषण कैसे करते हैं और जंतु कैसे करते हैं। श्वसन पढ़ना है, परिवहन तथा उत्सर्जन की मूलभूत अवधारणा ये पढ़नी है, ठीक है। मजा आएगा इसको पढ़ने में, जब आप बायो पढ़ेंगे ना तो बहुत ही आनंद आएगा, सही बता रहे हैं। आगे देखिए, जंतुओं तथा पौधों में नियंत्रण एवं समन्वय, इसमें इतना बढ़िया पढ़ना आपको, इतना जानकारी मिलेगा, आप अपने पूरे शरीर के बारे में यहाँ से जानकारी पाएंगे, एक एक चीज़ जो आज तक आप नहीं जान पाए हैं वो सारी चीज़ें एक एक चीज़ें आप यहाँ से जान जाएँगे कि आपका ब्लड क्यों लाल होता है, कौन सा हार्मोन्स निकलता है, कौन सी ग्रंथि निकालती है, हम कैसे बड़े होते हैं, कैसे छोटे हो जाते हैं, मतलब लंबे हो जाते हैं, छोटे हो जाते हैं, थायराइड ग्रंथि क्या होती है, अग्न्याशय क्या होता है, पिट्यूटरी ग्रंथि क्या होती है, हाइपोथैलेमस, भूख लगता है, प्यास लगता है, प्यार होता है, घृणा होता है, ये सारी चीज़ें यहाँ जानेंगे, बहुत मज़ा आएगा इसको पढ़ने में, बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। पौधों में दिशिक गति, दिशिक गति यानी पौधों में जो गतियाँ होती हैं, गति तो करता नहीं वो वाली गति, वृद्धि वाला, तो वृद्धि कैसे होता है, ठीक है, दिशिक सूर्य के, सूर्य जिधर सूर्य के प्रकाश की तरफ गति कैसे होती है। पादप हार्मोन का परिचय पढ़ना है। जंतुओं में नियंत्रण एवं समन्वय में वही जो बता रहा था कि हमारी बॉडी, कोई कंप्यूटर मान लीजिए चल रहा है तो उसको मान लीजिए कंप्यूटर है, उसको चलाने वाला कोई कंट्रोल करने वाला तो होगा ना, हम बैठे हैं या कोई भी मानव होगा वो बैठा होगा, वही तो कंप्यूटर को कंट्रोल कर रहा होगा। ऐसे ही मान लीजिए हमारा शरीर है तो हमारे शरीर को कौन कंट्रोल कर रहा है, तो जो लोग कंट्रोल कर रहे हैं वहाँ हमको पढ़ना है, वहाँ लिखा नियंत्रण एवं समन्वय, ठीक है। तो हमारी बॉडी को कौन कंट्रोल करता है, बहुत सारे लोग हैं कंट्रोल करने वाले, आज बहुत सारे मतलब ग्रंथियाँ हैं, ये सारी चीज़ें क्या करती हैं, नियंत्रण करती हैं, सब चीज़ें आपको बताई जाएंगी यहाँ। नियंत्रण तंत्रिका तंत्र आपको पढ़ना है, ऐच्छिक पेशियाँ तथा अनैच्छिक पेशियाँ पढ़नी है, पर प्रतिवर्ती क्रिया क्या होती है, रासायनिक समन्वय जंतुओं में हार्मोन कैसे बनते हैं, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ बताई जाएंगी। बस आपको सौ में सौ लाना है, आपको पूरा डिटेल से एक एक चीज़ बताया जाएगा जो कहीं नहीं बताया जाता है वो इस चैनल पर आपको बताया जाएगा। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं कोचिंग करने की ज़रूरत नहीं है, कहीं पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। विद्यालय जाइए, फिर उसके बाद यूट्यूब चैनल पे आइए, ठीक है। तो आगे देखिए अगला जो चैप्टर है प्रजनन। प्रजनन में हमें पढ़ना है जंतुओं तथा पौधों में प्रजनन कैसे होता है, जंतुओं में कैसे होता है, पौधों में कैसे होता है, और इसमें भी लैंगिक तथा अलैंगिक कैसे होता है ये जानेंगे। प्रजनन स्वास्थ्य जानेंगे, आवश्यकताएं जानेंगे तथा परिवार नियोजन की विधियां जानेंगे। हर बार बोर्ड में पूछा गया। सुरक्षित यौन एवं एच I we और एड्स इसके बारे में जानेंगे। फिर प्रसूत एवं जनन स्वास्थ्य इसके बारे में जानेंगे। ये चैप्टर आपको, ये टॉपिक कम लग रहा है लेकिन चैप्टर बड़ा है। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ बताई जाएंगी एकदम से, मतलब कोई भी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा। आपको इतना मज़ा आने वाला है, इतना मज़ा आने वाला है कि आप सोच नहीं सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ सारी चीज़ें आपको बता दी जाएंगी, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आगे अनुवांशिकता एवं जैव विकास आ जाता है।
ये बायो का लास्ट चैप्टर है। अनुवांशिकता पढ़ेंगे सबसे पहली बात इसमें। दूसरा मेंडल का योगदान पढ़ेंगे, लक्षणों की वंशागति के नियम, यानी मेंडल ने कौन सा योगदान दिया है वंशागति को लेकर, उसको पढ़ेंगे। लिंग निर्धारण पढ़ेंगे, वही लिंग निर्धारण कैसे लड़का पैदा होता है और कैसे लड़की पैदा होती है, ये सारी चीज़ें यहाँ जानेंगे। विकास की मूलभूत संकल्पना ये पढ़ेंगे। ये सारी चीज़ें यहाँ बताई जाएंगी, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और अच्छे से बताया जाएगा। अगला जो इकाई आ जाता है तेरह नंबर का है, मुझे लगता है ये पच्चीस नंबर का है, लेकिन यहाँ तेरह छपा हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ तेरह नंबर का अंक का आएगा, जो आपका चौथा इकाई है विद्युत का प्रभाव, तेरह अंक दिखा रहा है, ठीक है। आइए देखते हैं इसमें क्या-क्या पढ़ना है आपको। इसमें हम क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले विद्युत धारा पढ़ेंगे, जिस पे लगभग हमारा जीवन डिपेंड करता है। अभी पाँच दिन पहले देख रहे थे, लाइट वाइट चली गई थी, हड़ताल हो गया था, तब क्या हाल था जनता से पूछो, ठीक है ना। जनता क्या, आप हम लोग जनता में ही आते हैं, आप लोग ही समझ सकते हैं क्या हाल था। तो उसके बारे में पढ़ेंगे, ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा समझ लीजिए, विद्युत धारा हो गया, विभवांतर तथा विद्युत धारा पढ़ेंगे, फिर ओम का नियम पढ़ेंगे, प्रतिरोध पढ़ेंगे किसे कहा जाता है, प्रतिरोधकता पढ़ेंगे और इसके कारक पढ़ेंगे जिन पर किसी चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है, प्रतिरोधों का संयोजन पढ़ेंगे, श्रेणी क्रम और समांतर क्रम दोनों पढ़ेंगे, दैनिक जीवन में इसका उपयोग क्या है ये तो आप अच्छे से जानते हैं, लेकिन और अच्छे से जानना है ये भी पढ़ेंगे। विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव तथा दैनिक जीवन में उपयोग पढ़ना है ये भी पढ़ेंगे। विद्युत शक्ति पीवीआई तथा आर में संबंध, अंतर संबंध क्या होता है, ये सारी चीज़ें पढ़नी है। और उसके बाद बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें भी पढ़ने के लिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे और फिर उसके बाद सौ में सौ नंबर आपको लाना है। किसी भी कंडीशन पर सौ में सौ चाहिए, निन्यानवे नहीं चाहिए, मैंने पहले बता दिया है, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो शेयर कर दीजिए, अपने दोस्तों के पास पहुंचा दीजिए तुरंत, ताकि सब लोग जुड़ के देख लें और समझ लें। फिर उसके बाद कल से इसका चैप्टर स्टार्ट होने वाला है, पढ़ाया जाएगा, नोट्स मिलेगा आपको, पढ़ाई के साथ साथ वीडियो के साथ साथ आपको पीडीएफ भी मिलेगा। सबसे बड़ी बात तो ये है कि पीडीएफ भी दे दिया जाएगा, ले जाइए, ठीक है। चलिए, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, चुंबकीय क्षेत्र पढ़ेंगे, इसमें चुंबकीय क्षेत्र पढ़ेंगे, क्षेत्र रेखाएं पढ़ेंगे, किसी विद्युत धारावाही चालक के कारण, किसी विद्युत धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र पढ़ेंगे, परिनालिका में प्रवाहित विद्युत धारा के कारण चुंबकीय क्षेत्र पढ़ेंगे, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र में किसी विद्युत धारावाही चालक पर बल, इसे पढ़ेंगे। फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम पढ़ा जाएगा इसमें, ठीक है। और फिर उसके बाद विद्युत मोटर, विद्युत चुंबकीय प्रेरणा, प्रेरित विद्युत प्रेरित विभवांतर, प्रेरित विद्युत धारा, फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम और इन्हीं के अंगूठे का नियम, विद्युत जनित्र यानी जनरेटर पढ़ेंगे, दिष्ट धारा भी इसमें पढ़ेंगे, प्रत्यावर्ती धारा भी पढ़ेंगे, प्रत्यावर्ती धारा आवृत्ति भी पढ़ेंगे, दिष्ट धारा की तुलना में प्रत्यावर्ती धारा से लाभ भी इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद घरेलू विद्युत परिपथ भी पढ़ेंगे, जो घर में हमारे करंट आता है तो उससे ट्रांसफार्मर से ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं। शेयर करते रहिए, अपने दोस्तों के पास पहुंचाते रहिए। अगला जो इकाई है हमारा, इकाई है प्राकृतिक संसाधन, ठीक है। यहाँ पाँच अंक का यहाँ से आने वाला है और इसमें भी तीन चार चैप्टर आते हैं, उसके बारे में भी आपको बताया जाएगा कि क्या क्या पढ़ने वाले हैं। बहुत मज़ा आने वाला है, सच बता रहे हैं। आपको पीडीएफ भी मिलेगा, अगर आप पीडीएफ चाहिए आपको तो पीडीएफ आप ले सकते हैं पूरे चैप्टर का, लेकिन इस पीडीएफ का आपको कुछ चार्ज देना होगा, ठीक है। कुछ चार्ज देंगे तभी आपको मिलेगा, बिना चार्ज के पीडीएफ नहीं मिलेगा, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अगर आप चार्ज नहीं देना चाहते हैं तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आप पीडीएफ चाहिए, पीडीएफ जैसे जिस पीडीएफ से मैं पढ़ाऊँगा वो पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आपको चार्ज देना होगा। उसका कुछ चार्ज रखा जाएगा जिसका नाम होगा गुरु दक्षिणा, ठीक है ना। गुरु दक्षिणा के तौर पर आपको वो पीडीएफ मिल जाएगा, वो चाहे गणित का हो, वो चाहे गणित का हो और चाहे वो किसका हो, विज्ञान का हो, दोनों मिल जाएगा, लेकिन आपको वो गुरु दक्षिणा देना होगा तब, ठीक है। तो चलिए आइए देखते हैं ऊर्जा के स्रोत, जो आपका चैप्टर है अगला, इस चैप्टर का नाम है ऊर्जा के स्रोत, ऊर्जा के विभिन्न रूप, ठीक है। ऊर्जा के परंपरागत और गैर परंपरागत स्रोत, जीवाश्म ईंधन, सौर ऊर्जा, बायोगैस, पवन, जल तथा ज्वारीय ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा, नवीकरणीय तथा अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की तुलना, ये सारी चीज़ें आपको इसमें बताई जाएंगी। अगला है हमारा पर्यावरण। अगला जो चैप्टर है हमारा पर्यावरण है। इसमें हम पढ़ेंगे पारितंत्र, पर्यावरणीय समस्याएं, ओजोन परत का अपचयन, अपशिष्ट उत्पादन तथा निवारण, इसको भी पढ़ेंगे। जो कचरा उचड़ा होता है कैसे बनता है और कैसे हम उसको मतलब फेंक देते इकट्ठा हो जाता है, फिर उसके बाद उसका निपटान, उसका निवारण कैसे करेंगे कि इकट्ठा ना हो, खराब हो जाए, हमारे खेत में खाद बन जाए, सारी चीज़ें इसमें बताई जाएंगी। जैव निम्नीकरणीय तथा अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ, ये भी आपको बताया जाएगा, ठीक है।
तो आइए अगला चैप्टर देखते हैं, प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन, ठीक है, ये आपको पढ़ाया जाएगा। चैप्टर है, मुझे लगता है लास्ट चैप्टर है। तो इसमें प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण तथा उचित उपयोग, ठीक है, जो प्राकृतिक संसाधन है जैसे जल हो गया, लकड़ी हो गया, मतलब पेड़ पौधे वही वृक्ष हो गए, इन सबको कैसे उपयोग किया जाए, सीमित उपयोग किया जाए और इसका संरक्षण कैसे किया जाए, जंगल जैसे है उसका संरक्षण कैसे किया जाए, पानी है उसका संरक्षण कैसे किया जाए, जितने भी प्राकृतिक संसाधन हैं उन सब का हम उपयोग अच्छे से कैसे करें और उसका संरक्षण कैसे करें कि जल्दी से ख़त्म ना हो, जैसे कोयला वगैरह हो गया, तो ये सारी चीज़ें यहाँ बताई जाएंगी। वन तथा वन्य जीवन बताया जाएगा, वन और वन में रहने वाले जितने भी जीव हैं उनके बारे में बताया जाएगा। कोयला तथा पेट्रोलियम का संरक्षण बताया जाएगा, किस तरह से करना है। वन प्रबंधन में लोगों की भागीदारी के उदाहरण, बांध उपयोगिता तथा सीमाएं, जल संग्रहण, प्राकृतिक संसाधनों का संपोषण, ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी, ठीक है। तो ये सारा इंफॉर्मेशन आपको दे दिया गया है। आपको अच्छा लगा तो वीडियो लाइक करिए, शेयर करिए और प्यारा सा कमेंट करिए। हमें क्या सुधार करना चाहिए इसके बारे में बताइए, हमें और कैसे बेहतर, इससे कैसे बेहतर से बेहतर किया जाए, ये सारी चीज़ें आप बताइए, ठीक है। सुझाव दीजिए और शेयर करिए, कमेंट करिए और फिर उसके बाद कल से आपका चैप्टर स्टार्ट होगा। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।